हेलो एवरीवन, प्रीवियस क्लास में मैंने आपको बताया कि किस प्रकार से आपका लेंज लॉ वर्क करता है। आज में हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं Motional E.M.F कैसे जनरेट होता है। हम सभी को पता है कि जब तक हम फ्लक्स में चेंजेस करते रहेंगे तभी तक आपका E.M.F जनरेट होता रहेगा। इसका मतलब E.M.F चेंज होता रहता है, इसलिए उसको मोशनल नाम देते हैं। उसकी वैल्यू निकालने के लिए देखिए यहाँ पे क्या किया गया है। सबसे पहले यहाँ पे मैंने यू शेप में यू शेप में एक, अ, मान लिया एक वायर है और उसके ऊपर एक रॉड मैंने ले लिया है। रॉड आपका है पी क्यू। इस रॉड को जब इसके ऊपर ऐसे रख दूंगा तो मैं बोलूँगा एक क्लोज सर्किट बन जाएगा पी क्यू आर और एस। ये आपका एक क्लोज सर्किट बन गया। और इस क्लोज सर्किट से मैं यहाँ पे एक क्रॉस का सिंबल लगाया हूँ। क्रॉस का सिंबल का मतलब मैग्नेटिक फील्ड ये आपका है और मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन क्या है, इनवर्ड है। तो इनवर्ड डायरेक्शन में अंदर की तरफ आपका मैग्नेटिक फील्ड है और जो इस, अ, क्लोज्ड सर्किट से पी क्यू एस आर से अंदर से, अ, बाहर से अंदर की ओर जा रहा है, मतलब इससे पास कर रहा है। अगर हम इस रॉड को आगे की तरफ ऐसे खिसकाते जाएं, इस डायरेक्शन में अगर मोशन कराते जाएं, तो हमें ये दिखेगा मोशन कराएंगे तो जो आपका मैग्नेटिक फील्ड होगा, जो Magnetic flux हो इससे पास कर रहा है, वो फ्लक्स आपका क्या होगा, डिक्रीज होने लगेगा। और जब फ्लक्स डिक्रीज होगा तो हमें पता है फ्लक्स डिक्रीज होता है तो क्या जनरेट होता है, E.M.F जनरेट होता है। इसके लिए मैं ये मान लेता हूँ यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है वो आपका एक्स है और ये जो आपका डिस्टेंस है वो आपका क्या है, एल है। इसका लेंथ क्या है, एल है। और जहाँ से हम इसको स्लाइड कराना चाहते हैं वहाँ से डिस्टेंस सपोज कर लीजिए एक्स है। इसका मतलब फ्लक्स का हम यहाँ पे फार्मूला लगा सकते हैं। फ्लक्स का formula B into A into cos theta. तो सरफेस जो आपका है, सरफेस का, अ, ये आपका डायरेक्शन अंदर की तरफ है, मैग्नेटिक फील्ड भी अंदर की तरफ है, तो एंगल ज़ीरो डिग्री हो जाएगा। तो केवल आप लिख सकते हैं phi equal to B into A. और एरिया की बात की जाए तो लेंथ एल सपोज करेंगे तो ब्रीथ एक्स सपोज कर लेंगे, तो फाई की वैल्यू मिल जाएगी B into A into X. एक इक्वेशन सपोज कर लिया ये है। जब हम इसको इस डायरेक्शन में लेकर जा रहे हैं तो आपका फ्लक्स जो है वो डिक्रीज कर रहा है, इसका मतलब फ्लक्स चेंज हो रहा है। और जब फ्लक्स चेंज होता है तो हमें फार्मूला पता है कि इंड्यूस्ड E.M.F आपका क्या होता है, माइनस डी फाई अपॉन में D T. Induced E.M.F E equal to होता है minus D phi upon D T. तो हम लिख सकते हैं ई की वैल्यू माइनस डी फाई के प्लेस पे लिख सकते हैं B into A into X upon में कितना, डी टी। और आप ये देख रहे हो कि ए आपका क्या है, सॉरी यहाँ पे यल रहेगा, लेंथ है तो यहाँ पे भी यल लिख सकते हैं, B into L into X upon में क्या लिख सकते हैं, डी टी। देखिए बी आपका क्या है, ये मान लीजिए यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है तो बी को तो हम कांस्टेंट सपोज कर सकते हैं और यल जो है इसका लेंथ ही है। तो ये आपका चाहे रॉड यहाँ पे रहे चाहे कहीं भी रहे, ये वाला लेंथ आपका चेंज होने वाला नहीं है, इसलिए हम कह सकते हैं बी और एल दोनों क्या हो गए, कांस्टेंट। तो हम लिख सकते हैं minus B into L into आपको मिल गया D X upon D T. देखिए ये जो D X upon D T है, डी एक्स का मतलब होता है ये जो आपका डिस्टेंस है ये चेंज हो रहा है किसके रिस्पेक्ट में, टाइम के रिस्पेक्ट में, तो कितने वेलोसिटी से ये मोशन कर रहा है, वी की वेलोसिटी से। तो जब डिस्टेंस टाइम के रिस्पेक्ट में चेंज होता है तो उसे हम वेलोसिटी बोल सकते हैं। तो फार्मूला क्या मिल जाएगा, E is equal to minus B into L into V. इसी को बोला जाता है motional E M F. Small E की वैल्यू आपको मिलती है minus B into L into V. यहाँ पे जो आपका इलेक्ट्रिक करंट, चूँकि E M F generate हुआ है तो इलेक्ट्रिक करंट भी आपका जनरेट हुआ होगा, तो उस इलेक्ट्रिक करंट का डायरेक्शन कैसे निकालते हैं, तो उसको निकालने का एक मैं बता देता हूँ, Fleming's right hand rule. Fleming's right hand rule, इसके हेल्प से आप आसानी से इंड्यूस्ड करंट का डायरेक्शन निकाल सकते हैं। तो आपको करना क्या होगा, अपने राइट हैंड को, राइट हैंड के फिंगर्स को इस प्रकार से स्ट्रेच कीजिए कि thumb, first finger and middle finger ये तीनों एक दूसरे के क्या हो, परपेंडिकुलर हो। आपका फर्स्ट फिंगर या आपका मिडिल फिंगर या आपका थंब एक दूसरे के क्या होने चाहिए, परपेंडिकुलर। अगर ये परपेंडिकुलर हैं तो उस कंडीशन में ये बोला जाता है कि first finger direction of magnetic field को शो करता है और मिडिल, ये thumb direction of motion of conductor, जिस डायरेक्शन में कंडक्टर को आप मोशन करा रहे हैं उसको शो करता है। तो बीच वाला जो फिंगर्स होगा, मिडिल फिंगर, वो इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन को बताएगा। ऐसे यहाँ पे देखिए, अगर इस वाले, अ, कंडक्टर को देखा जाए तो ये किस डायरेक्शन मोशन कर रहा है, तो आंसर है इस डायरेक्शन मोशन कर रहा है, तो थंब आपका क्या होगा इस डायरेक्शन में। और, और ये जो मैग्नेटिक फील्ड है इसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड क्या है, अंदर की तरफ है, तो आपका फर्स्ट फिंगर क्या हो जाएगा अंदर की तरफ, तो मिडिल फिंगर क्या दिखा रहा है, डाउनवर्ड। इसका मतलब इसके अंदर जो करंट जनरेट होगा वो आपका क्या होगा, डाउनवर्ड। तो इस प्रकार से करंट का फ्लो इसमें होता रहेगा। तो ये इसमें आपका क्या हो गया, इंड्यूस्ड करंट जनरेट हो गया। फिर से याद कीजिए, याद रखिएगा, आपको राइट हैंड साइड को, सॉरी राइट हैंड को इस प्रकार से स्ट्रेच करना है फिंगर्स को कि फर्स्ट फिंगर, मिडिल फिंगर और थंब एक दूसरे के परपेंडिकुलर हो। अगर first finger direction of magnetic field को शो कर रहा है, thumb direction of motion of conductor को शो कर रहा है, तो मिडिल फिंगर क्या शो करेगा, डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस्ड करंट। उसी को बोला जाएगा Fleming's राइट हैंड रूल। इसके हेल्प से आप इसको फाइंड कर सकते हैं। Thank you.